Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक पैसेज लेकर आई हूँ और ये पैसेज है रिकलेक्शंस ऑफ अर्ली Childhood. इस टॉपिक के ऊपर है। आप बहुत एंजॉय करोगे जब इसको पढ़ोगे और साथ में क्या है रिलेट भी कर पाओगे अपने बचपन की यादों से। रिकलेक्शंस मतलब यादें, दोबारा से रिकलेक्ट करना, दोबारा से याद करना। अर्ली Childhood जब हम बहुत छोटे बच्चे थे तो बचपन की यादें, इसके ऊपर ये पैसेज है। अच्छी vocabulary है, सेंटेंस स्ट्रक्चर बहुत अच्छे हैं, सीखने के लिए मिलेगा और ग्रामर जो भी स्ट्रक्चर होगा, ग्रामर के टॉपिक्स वो भी साथ में आपको समझाऊंगी। In the evenings usually many friends came to visit father. In the evenings शाम के दौरान, यूजुअली हमेशा की तरह, मैनी फ्रेंड्स कई फ्रेंड्स या दोस्त, केम कम का सेकंड फॉर्म है, केम आया करते थे विजिट करने के लिए फादर मतलब पिता के, पिता को मिलने के लिए बहुत सारे लोग आया करते थे। यहाँ पे यूजुअली जो है वो एडवर्ब है और एक ट्रिक है कि एल वाई से फिनिश होने वाले words ज़्यादातर एडवर्ब्स होते हैं। And he would relax after the tension of the day. He यहाँ पे प्रोनाउन है फादर के लिए कि वो जो है फादर वो रिलैक्स करते थे, आराम करते थे आफ्टर टेंशन मतलब कि पूरे दिन की टेंशन के बाद। And the house would resound with his tremendous laughter. और जो घर था वो रीसाउंड मतलब गूंजना और ट्रिमेंडस बहुत ही जोर से, लाफ्टर हंसी, क्योंकि जब वो हंसते थे तो बहुत जोर से हंसते थे, इसलिए यहाँ ट्रिमेंडस है जो ये एडजेक्टिव है। ओ यू एस से फिनिश होने वाले words एडजेक्टिव होते हैं। उनकी हंसी जो थी वो क्या थी, बहुत ही ठहाके लगा लगा के हंसते थे। रीसाउंड मीन्स गूंजना, यहाँ पे वर्ब है रीसाउंड। एक बार फिर से ये लाइन पढ़ेंगे। In the evenings usually many friends came to visit father and he would relax after the tension of the day and the house would resound with his tremendous laughter. His laugh became famous in Allahabad. तो उनकी जो लाफ या खुशी या हंसना था वो बन गया फेमस, काफ़ी प्रसिद्ध। बिकम का सेकंड फॉर्म है बिकेम, वो बहुत ही प्रसिद्ध बन गया, फेमस हो गया इलाहाबाद में। Sometimes I would peep at him and his friends from behind a curtain. Sometimes कभी कभार, I would पीप मतलब झांकना, मैं झांका करता था उनके ऊपर और उनके फ्रेंड्स के बिहाइंड पीछे, कर्टन पर्दे, पर्दे के पीछे से मैं उन पर और उनके फ्रेंड्स के ऊपर, उनके दोस्तों पर झांका करता था। Trying to make out what these great big people said to each other. Make out, to make out मतलब समझने की कोशिश करना, ट्राइंग कोशिश करना समझने की कि ये जो ग्रेट लोग हैं, बड़े लोग जो होते हैं, वो क्या बातें करते हैं एक दूसरे के साथ। तो छोटे बच्चे के नज़रिए से ये पूरा पैसेज लिखा गया है। ये जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है और अपने पुराने बचपन के दिन याद करते हुए तो वो बता रहे हैं कि जब पर्दे के पीछे छिपकर मैं पिताजी को और उनके फ्रेंड्स को देखता था कि बड़े लोग क्या बातें करते हैं आपस में। If I was caught in the act I would be dragged out and rather frightened. तो यहाँ पे है इफ, इफ क्लॉज है ये कि अगर मैं पकड़ा जाता, कॉट इन दी एक्ट मतलब कि रंगे हाथों पकड़ा जाता, I would be dragged out तब मुझे घसीटा जाता बाहर, and rather frightened made to sit for a while on father's knee. Dragged out ये आपको बताया कि घसीट के बाहर निकाला जाता, रादर मीन्स क्वाइट बहुत ज़्यादा, फ्राइटेंड डरा हुआ। तो यहाँ पे जो रादर है वो है एडवर्ब कि मैं बहुत डर, डर जाता, फिर भी made to sit for a while थोड़ी देर के लिए मुझे बिठाया जाता ऑन फादर्स नी पिता के घुटनों में। डरा हुआ भी होता था फिर भी पिता के घुटनों में मुझे बिठाया जाता था। आई एडमायर्ड फादर ट्रिमेंडसली, मैं अपने पिता का आदर करता था। एडमायर आदर करना, प्रशंसा की भावना से देखना, मैं फादर को एडमायर करता था, प्रशंसा करता था, आदर रखता था उनके प्रति बहुत ज़्यादा, ट्रिमेंडसली बहुत ज़्यादा। He seemed to me embodiment of strength and courage. Seemed मुझे प्रतीत होते थे, ही फादर प्रतीत होते थे, एम्बॉडीमेंट इस शब्द का मतलब है कि जीता जाता एग्जाम्पल, एम्बॉडीमेंट मूर्ति, और किसकी मूर्ति? स्ट्रेंथ की, ताकत की, करेज साहस की। तो साहस और करेज ताकत की जीता जाता एग्जाम्पल मेरे फादर थे। एंड क्लेवरनेस और चतुरता के भी। Far above all the other man I saw, far above मतलब दूसरे लोगों से काफ़ी आगे, ऑल द अदर मैन जितने मैंने बाकी लोग देखे थे उनसे ज़्यादा मेरे फादर जीता जाता एग्जाम्पल लगते थे साहस के, स्ट्रेंथ के और ताकत के और चतुरता के। And I treasured the hope that when I grew up I would be rather like him. Treasured the hope मतलब कि मैं अपने दिल में ये आशा रखता था, ठीक है। ट्रेजर्ड द होप मतलब ट्रेजर करके संजो के अपने दिल में ये आशा रखता था, दैट कि व्हेन आई ग्रो अप, अब यहाँ पर भी व्हेन जो है वो कंडीशनल है कि जब मैं बड़ा होऊँगा, I would be rather like him, मैं भी उनकी तरह होऊँगा। जैसे कि ज़्यादातर सभी बच्चे सोचते हैं अपने फादर की तरह बने बड़े होके, तो उनकी भी यही इच्छा थी। But much as admired him and loved him I feared him also. अब वो कहते हैं कि much as I admired him, जितनी मैं उनको आदर भावना से देखता था, एंड लव्ड हिम उनको प्यार करता था, आई फियर्ड हिम ऑल्सो उनसे डरा भी करता था।
His temper was indeed an awful thing. Temper यहाँ पे उनके गुस्सा, गुस्से के स्वभाव को मेंशन किया गया कि उनका जो टेम्पर था वॉज इंडीड, वो वास्तव में सचमुच में काफ़ी बुरी चीज़ थी। ऑफुल मतलब बुरी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आ, कैसी चीज़ थी ऑफुल, तो ये तो एडजेक्टिव है, और यहाँ पे इंडीड सचमुच में, तो ये एडवर्ब है। His temper was indeed an awful thing, उनका जो टेम्पर था, गुस्सा था, वो वास्तव में बहुत बुरा था। And even in after years I do not think I ever came across anything to match it in its own line. And even in after years, और मैंने काफ़ी सालों के बाद भी, आई डू नॉट थिंक, ये तो नहीं सोचता मैं, आई एवर केम अक्रॉस, कि मैं केम अक्रॉस फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है कि किसी चीज़ से आमना सामना होना। तो ये कह रहे हैं कि कभी भी मेरा आमना सामना हुआ होगा बाकी के आने वाले सालों में, एनीथिंग, किसी ऐसी चीज़ से, to match it in its own line, कि उनके टेम्पर को किसी ने मैच किया होगा या मात दी होगी उनकी अपनी लाइन में, ठीक है। तो यहाँ पे बोला, बोलना चाहते हैं वो कि उनका टेम्पर जो था उनके जैसा टेम्पर किसी और का नहीं था। But fortunately he had a strong sense of humour. Fortunately सौभाग्य से, ये भी एडवर्ब है, लेकिन सौभाग्य से he had a strong sense of humour. तो सेंस ऑफ ह्यूमर है कि वो मजाक करने की कला, तो उनमें सेंस ऑफ ह्यूमर भी था, मजाक भी बहुत करते थे, तो ये अच्छा लगता था जब वो छोटे थे, जवाहरलाल नेहरू छोटे थे। ऑल्सो तो सेंस ऑफ ह्यूमर भी था, तो ये अच्छा लगता था उनको। एंड एन आयरन विल, और जो उनकी इच्छा शक्ति थी वो कैसी थी, बहुत ही मजबूत, स्ट्रॉन्ग। आयरन विल, जो उनकी विल है, इच्छा शक्ति है, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। आयरन से कंपेयर किया हुआ है कि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। ये वाला फिर से लाइन पढ़ेंगे। But fortunately he had a strong sense of humour also and an iron will, and he could as a ruler control himself. और एज अ रूलर मतलब जैसे शासक होता है कोई, तो वो अपने आप को कंट्रोल कर सकते थे। As he grew older his power of control grew. जैसे ही वे बड़े हुए और बड़े हुए, his power of control grew, तो उनकी जो कंट्रोल करने की पावर थी, शक्ति थी, वो भी बढ़ी। And it was very rare for him to indulge in anything like this old temper. और वो बहुत ही रेयर होता था, कभी कभार होता था उनके लिए कि वो इंडल्ज करेंगे, पड़े रहेंगे किसी ऐसी चीज़ में जैसे कि उनका पहले गुस्से वाला टेम्पर था, पुराना टेम्पर उनमें था। One of my earliest recollections is of this temper. अब वो इसी टेम्पर की बात कर रहे हैं, गुस्से की। One of my earliest recollection, जो मेरी बहुत पहले की यादें हैं उनके इसी गुस्से वाले स्वभाव की। For I was the victim of it. यहाँ पे जो फॉर है वो है क्योंकि, कंजंक्शन की तरह यूज है, क्योंकि मैं उसका विक्टिम था, मैं उससे पीड़ित था। तो वो एक एग्जाम्पल दे रहे हैं या पुरानी बात को बता रहे हैं। I must have been about five or six then, मैं लगभग पाँच या साल, छः साल का होऊँगा। I noticed one day two fountain pens on his office table. तो उनके ऑफिस टेबल पर मैंने नोटिस किया, देखा कि दो फाउंटेन पेन्स रखे हुए थे। और फाउंटेन पेन्स आपको पता होगा कि पहले इंक पेन होते थे, उनकी निब होती थी चौड़ी, उनको लिखने में बहुत मज़ा आता था। इंक भरते थे उसमें, फाउंटेन पेन की इंक्स आती थी और उससे भर के लिखते थे। काफ़ी एक्सपेंसिव भी होते थे फाउंटेन पेन्स। तो उनके ऑफिस टेबल पर एक बच्चे ने देखा, जब वो छोटे थे तो बचपन में बच्चे के एंगल से बता रहे हैं। And I looked at them with greed, और मैंने एट देम मतलब उन पेन्स की तरफ लालच से देखा, with greed. I argued with myself, I argued with myself, मैंने अपने आप से बहस की, that father could not require both at the same time, कि फादर को नहीं ज़रूरत हो सकती है दोनों पेन्स की एट द सेम टाइम, एक ही समय में दोनों पेन्स की ज़रूरत तो नहीं हो सकती है। ये मैंने खुद से ही बहस करके नतीजे पर निकला। So and so I help myself to one of them, और इसलिए, सो इसलिए, आई हेल्प माई सेल्फ, इस फ्रेज का मतलब है बिना पूछे कोई चीज़ ले लेना। तो मैंने बिना पूछे एक पेन ले लिया उन दोनों में से, वन ऑफ देम, दोनों में से एक पेन ले लिया। Later I found that a mighty search was being made for the lost pen. तो बाद में, लेटर बाद में क्या हुआ, I found, मैंने देखा कि एक बहुत बड़ी ढूंढ चल रही है, वॉज बीइंग मेड, चल रही है उन लॉस्ट पेन, खोए हुए पेन्स के लिए। लॉस्ट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज है जो कि नाउन को डिफाइन कर रहा है कि पेन जो कि खो गए थे या खो गया था। एंड आई ग्रू फ्राइटेंड, और मैं बहुत ही डर गया। ग्रू, ग्रो का सेकेंड फॉर्म है। At what I had done, कि मैंने क्या, जो मैंने किया था उसकी वजह से मैं बहुत डर गया था। But I did not confess, लेकिन मैंने बिल्कुल भी स्वीकार नहीं किया। कॉन्फेस मतलब स्वीकार करना। The pen was discovered and my guilt proclaimed to the world. Pen was discovered, तो पेन को तो ढूंढ लिया गया, एंड माई गिल्ट, मेरा जो दोष था वो प्रोक्लेम्ड, इसका मतलब है कि नोन पब्लिकली, मतलब इसकी घोषणा कर दी गई। प्रोक्लेम, इसकी घोषणा कर दी गई सब लोगों के सामने, टू द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के सामने, कि जो पेन है वो मैंने चुराया था। Father was very angry and he gave me a tremendous thrashing. Thrashing मतलब मार और ट्रीमेंडस बहुत ज़्यादा। तो फादर जो है वो बहुत गुस्सा हो गए और उन्होंने मुझे बहुत मारा। I do not remember bearing any ill will toward my father because of this punishment. I do not remember, मुझे तो याद नहीं है, बियरिंग एनी इल विल, कि कोई भी मैंने दुख भरी भावना या बुरी भावना रखी होगी टुवर्ड माय फादर अपने पिता के लिए, बिकॉज़ इस पनिशमेंट की वजह से मैंने अपने दिल में कोई भी खराब भावना रखी होगी अपने पिता के लिए। I think I must have felt that it was a just punishment. I think मैं सोचता हूँ कि मैंने फील किया होगा, महसूस किया होगा। फील का सेकेंड फॉर्म है फेल्ट, कि मैंने महसूस किया होगा कि it was a just punishment. यहाँ पे जो जस्ट है वो है एडजेक्टिव, कि सही पनिशमेंट। तो मैंने कोई गलत भावना नहीं रखी उनके अगेंस्ट, क्योंकि मुझे लग रहा था कि वो बिल्कुल सही सजा दी गई है मुझे। दो परहैप्स ओवरडन, दो हालांकि कंजंक्शन है ये, परहैप्स शायद, ये एडवर्ब है कि ज़्यादा पड़ गई मार, ओवरडन मतलब कोई चीज़ ज़्यादा कर देना। कहता है कि हाँ हालांकि मैंने सोचा कि ज़्यादा ही कुछ मार पड़ गई, लेकिन इसकी वजह से मैंने कोई इल मतलब खराब भावना नहीं रखी अपने पिता के against. But though my admiration and affection for him remained as strong as ever, fear formed a part of them. But लेकिन though my admiration and affection for him, मेरा प्यार या आदर और अफेक्शन हो गया प्यार उनके लिए, remain as strong as ever, हमेशा से ही जितना स्ट्रांग था हमेशा उतना स्ट्रांग रहा। Fear formed a part of them, लेकिन उनसे डर भी ज़रूर लगता था। Fear formed a part of them, ये जो एडमिरेशन और अफेक्शन की भावनाएं बताई हैं, कहते कि एक भावना डर की भी थी उनसे। Not so with my mother, और इतना मदर के साथ नहीं था, माँ के साथ इतनी डर की भावना नहीं थी। आई हैड नो फियर, मुझे तो कोई डर ही नहीं था। फॉर, यहाँ भी बिकॉज, फॉर का मतलब यहाँ पे क्या बन रहा है, बिकॉज क्योंकि I knew she would condone everything I did, क्योंकि मुझे पता था कि वो कंडोन मीन्स अनदेखा कर देगी सब कुछ जो मैं करता था। And because of her excessive and indiscriminating love for me, और एक और वजह बताई है, बिकॉज ऑफ हर एक्सेसिव बहुत ज़्यादा और इनडिस्क्रिमिनेटिंग मीन्स बिना डिस्क्रिमिनेट किए हुए, बिना विचारे हुए, भेदभाव किए हुए, क्योंकि वो बहुत प्यार करती थी मुझसे। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि माँ से तो डर इतना नहीं लगता था क्योंकि मुझे पता था वो मेरी किसी भी गलत काम को भी अनदेखा कर देंगी, क्योंकि वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। I try to dominate over her a little, तो मैं कोशिश करता था थोड़ा डोमिनेट करने की, मतलब पावरफुल रहने की उनके ऊपर थोड़ा बहुत, अ लिटिल थोड़ा बहुत।
उनके ऊपर डोमिनेट करने की कोशिश करता था। I saw much more of her than I did of father तो मैं मतलब उनके साथ ज़्यादा रहता था। Then कंपैरिजन है I did of father मतलब कि फादर के मुकाबले मदर के साथ तो मैं ज़्यादा उनको देखता भी था और टाइम स्पेंड करता था। Saw much more of her उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करता था। And she seemed nearer to me और लगती भी थी, प्रतीत भी होती थी वो मेरे काफ़ी क्लोज है नियरर कंपैरेटिव डिग्री है कि ज़्यादा नज़दीकी उनसे थी मेरी। So I would confide in her इसलिए मैं क्या करता था कन्फाइड इसका मतलब होता है सीक्रेट बताना, भरोसा करना और भरोसे की वजह से फिर अपने सीक्रेट्स भी बताना। कोई भी अगर रहस्य है, कोई बात है बताने वाली तो माँ के साथ शेयर करता था। I would confide in her तो मैं उनको अपने सीक्रेट्स भी बताता था। When I would not dream of doing so to father जबकि फादर के साथ तो मैं सपने में भी ऐसी बात करने का सोच भी नहीं सकता। नॉट ड्रीम मतलब सपने में भी नहीं सोच सकता कि फादर के साथ ऐसा करूँगा। She was petite petite and short of stature तो यहाँ पे पटीट का मतलब है छोटी, पतली और स्टैचर मीन्स कद में। And soon I was almost as tall as she was और जल्दी ही मैं ऑलमोस्ट लगभग उतना ही टॉल हो गया, लंबा हो गया जितनी वो थी। And felt more of an equal with her और महसूस करता था कि मैं उनके ही बराबर का हूँ। तो एक तो ये है कि बातें करते हुए भी उनसे सब कुछ शेयर कर लेता था और अब हाइट भी लंबी हो गई है तो लगता था कि मेरे ही बराबर की है वो। I admired her beauty and loved her amazingly admired मतलब प्रशंसा या प्यार की भावना से देखना उनकी ब्यूटी सुंदरता को and loved her amazingly small and beautiful hands and feet और प्यार करता था उनके छोटे और सुंदर हाथ और पाँव को भी, जो कि आश्चर्यजनक रूप से छोटे और स्मॉल थे, क्योंकि यहाँ उन्होंने बताया कि मेरी जो मदर थी, वो छोटी थी और दुबली पतली थी, लेकिन फिर भी मैं जैसी हैं, वैसी उनको बहुत प्यार करता था। अमेजिंगली यहाँ पे एडवर्ब है। तो ये तो हमने छोटा सा पैसेज पढ़ा। ऑटोबायोग्राफी जो कि खुद लिखी जाती है किसी व्यक्ति के द्वारा, उसको बोलते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो ये है, ये वाली स्टोरी जो है वो जवाहरलाल नेहरू की ऑटोबायोग्राफी से इतना एक्सट्रैक्ट लिया गया है जो हमने अभी पढ़ा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये पैसेज पसंद आया होगा और इसके ज़रिए आपने कुछ ना कुछ ज़रूर नया सीखा होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching friends, अगले वीडियो में मिलते हैं।